नमस्कार साथियों मैं ववन सिंग गुरुकुल ओनलाइन क्लासेश के इस प्लेटफॉर्म से आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ साथियों अपने अंतिम क्लाश में अलंकार की चर्चा के दौरान हम लोगों ने अलंकार के भेदों पर चर्चा प्रारंब की थी और उसके तहट उसके एक भेद शब्ता अलंकार के अंतरगत एक अनुप्रास अलंकार के चर्चा के दौरान हम लोगों ने अनुप्रास अलंकार और उसके भेदों को पर लिया था तो अनुप्रास अलंकार के जो पांच प्रमुक भेद थे उनमें से हमने चार पे अपनी चर्चा को पूर्ण कर लिया था और एक अंतिम भेद उसका जो की अंतिया अनुप्रास है वो हम लोगों का बाकी रह गया था तो आएए आज की अपनी चर्चा को हम उसी बिंद उसे प्रारम करते हैं और आगे की ओर बढ़ते हैं आएए देखने साथियों अन्तिया अनुप्रास क्या होता है अन्तिया अनुप्रास तो देखे अन्तिया अनुप्रास को अगर हम तोड़ेंगे तो यह शब्द बनेग अन्तिधन अनुप्रास यानि अनुप्रास का मत्थुआ अनुप्रास का अर्थुआ वर्णों की आवरत्ति ये जैसा की हम लोग लगातार अपनी चर्चा में पढ़ते आ रहे हैं कि अनुप्रास का अर्थ ही होता है क्या कि वर्णों का बार बार आना और अंतिया यहां पे शर्द जुड़ गया इसके पहले देखे अनुप्रास के पहले शर्द जुड़ गया अंतिया तो इसका अर्थ हुआ अंतिम अत्वा आखरी तो देखे इसकी परिवाशा हमें किस रूप में मिलेगी कि अन्तिय अनुप्रास हमारा ऐसा अनुप्रास अलंकार होता है जिसमें किसी काद्र के अन्तिम वर्डों में आवरत्ती पाई जाती है इस पस्ट है देखें अनुप्रास का मतलब तो हुआ कि वर्डों की आवरत्ती लेकिन उन वर्णों के आवर्ति का क्रम क्या होगा अगर उन वर्णों के आवर्ति कैसी है शब्तों के अंतिम वर्ण में या दूसरे अर्थों में हम कहें कि जो कोई काव्य हम लिख रहे हैं अत्वा पर रहे हैं उस काव्य का अंतिम वर्ण जो है अगर उसमें हमें समान्ता मिल जाती है या एक प्रकार का दूसरे शब्दों में हम कहें कि उसमें तुक का भाव हमें प्राप्त हो जाता है कैसा भाव प्राप्त हो जाता है तुक का भाव यदि प्राप्त हो जाता है तो ऐसा जो उधारर होगा या जो काव्य होगा वो हमारा अंत्यानुप्रास के अंतरगत जाएगा किसके अंत्यानुप्रास के अंतरगत जाएगा अंत्यानुप्रास के अंतरगत जाएगा साथे उसके इपर परिभाशा देख लेते हैं हम लोग परिभाशा हम लोग देख लेते हैं इसकी परिभाशा क्या होगी कि जब किसी काव विपगे जब किसी काव में प्रियुप्त शब्द के अंतिम वर्लों में समानता पाई जाती है क्या पाई जाती है समानता पाई जाती है तो ऐसा काव जो होता है ऐसा काव या ऐसा उधार जो होता है वो हमारा किसके अंतरगा जाता है? वो हमारा अंत्यानुप्राज के अंतरगा जाता है ठीक है साथियो? आईए इसको धारन के माद्ध्यम से हम लोग समझते हैं जैसे जब हम लोग देखते हैं तो बिहारी जी का एक बहुत चर्चित दोहा है उसकी चर्चा से हम लोग इसको समझने का प्रयास करते हैं बिहारी लिखते हैं कहत नतत रीज़त खिज़त मिलत खिलत लजियात देखें बहुती चर्चित और बहुती प्रसिद्ध ये विहारी का दोहा है ठीकें? और इस दोहे का अपना एक वैसिष्ट है बहुत सी विशेष्टाओं को ये दोहा समाहित किये हुए है ठीके? और विशेष अर्थों में भी इस दोहे का प्रयोग हम लोग करते हैं देखें यहां पे जो बिहारी कह रहे हैं अपने दोहे में वो कहते हैं अपनी प्रथम पंक्ति में वो कहते हैं कि काहत नटत रीज़त खिज़त मिलत खिलत लजियात और दूसरी पंक्ति में वो लिखते हैं कि भरे भवन में करत है नैनन ही सो बात भरे भवन में करत है नैनन ही सो बात हम लोगों ने कई बार इस चीज़ों को देखा हुआ है कई बार इन चीज़ों को अपने दैनिक जीवन में या लोगों के मद्द से इस उक्ति को भी सुना हुआ है कि कभी-कभी जो बाते होती हैं या जो भाव होते हैं या जो विचार होते हैं उनको बोलने के अवश्यक्ता नहीं होती है कभी-कभी क्या होता है जो भी विचार होते हैं वो आखों के माद्यम से बेखते हो जाते हैं ठीक है strengths अपने जुपको सुन ते उए का होगा कि अक्सर लोग कहते हैं कि मैंने उनकी आखे पढ़ ली आ और उनकी आंखों को देख कर के मैंने इस चीज को पता लगा लिया है कि वहाँ पर वह कुमन में क्या चल रहा है यां कि कि हमाई प्रतिज और ना है वो कैसे और सबसे अच्छा बात यह होती है कि जभ्लों कभी प्रेमी प्रेमिका का प्रसंग रोता एख के ला तो वहाँ पर ज्यादाता बाते जो सबस्तों होगें रहू जाती है लुवार कभी देखेंग जब दो नम युगन मिलते हैं या कोई आशिक मिलता है तो हां पर वो सिर्फ इसानों की मुढ हैं माध्यम से इस probably यह में तो यही चीजिस बिहारी ने अपने माध्यम से कही है श्राना। यहां पर क्या कहना चाहते हैं जो सके बारें भी बढ़ती बढ़ी चोगते ठीक दुछ जाता यह बहुत चर्चित पंगती हैं किस कवी की पंक्तिया है या किस कवी द्वारा लिखी गई है तो इसका अंसर हो जाएगा बिहारी और बिहारी के संदर्म में आपको एक बात जो महतुकूर जानी है वो यह जानी है कि बिहारी को क्या कहा जाता है बिहारी को एक उपमा दी गई है हिंदी साहित में गागर में सागर भरने वाला कवी यह पंक्तोर में पूछा गया है कि किस कवी को गागर में सागर भढ़ने वाला कमी माना गया है देखिए इसका मतलब क्या है गागर में सागर गागर का मतलब होता है घगरी खड़ा एक छोटी सी चीज में बहुत बड़े अर्थ को कहे देना बहुत ब ilgili इस का बने की घुत मान डियां इस बढ़ने वाला कवी विहारी को क्या उपन दी गई गालगर्ण अब देखिए इस पंक्ति में वो कहते हैं वो कहते हैं कि एक सभा मंड़ है या मान लीजे कोई एक जगह है जहां पर कई लोग उपस्थित है वहां पर नायक प्रेमी उपस्थित है और सौभा के पास उसकी ना किस प्रकार से चीजों को करता है तो आखों के माध्यम से वो किस प्रकार से कहता है बात को तो उसी को इस दोहे के माध्यम से प्यारी कहते हैं देखिए आखों के माध्यम से वो कोई बात कोई भाव अपने मन का नायका तक पहुँचाता है तो पहले वो क्या करता है जब द कि मन ही जाने मन की भासा अगर प्रेमी के मन में क्या है यह बहुत सिर्फ प्रेमी का ही जान सकती है तो ताकि किसी को वहां बैठे लोगों पता भी न चले और उसका काम भी हो जाए तो वह इशारों से एक बात कहने का प्रयास करता है का है देखिए एक क्रिया यहां पे हो उसने अपनी बात को इसारे के मद्यम से कहा ठीक जैसे ही बात को उसने कहा नाइका ने उसकी बात को समझ लिया कि इसने हमसे क्या कहने का प्रयास किया और जैसे ही उसने उसकी बात को समझा तो उसने कह दिया नटत मतलब मना कर दिया यानि एक क्रिया हो गई किसके द्वार पहले बिहारी के द्वारा या नायक के द्वारा दूसरी क्रिया हुई नायका के द्वारा जैसे उसको समझा कि अच्छा है यह हमसे इस चीज की मांग कर रहा है या ऐसा कह रहा है तो उसको कहते ही वो क्या कर देती है नटत यानि मना कर देती है और जैसे ही वो मना करती है तो तो नायक क्हीज जाती है कि तुमको एक बार मना कर दिया है अब औरे सबागार में तुम इसी बत्तमीजी कर रहे हो कोई देख लेगा तो क्या करेगा तुम्हें समझ में नहीं आता है तो उसके रिजाने के प्रयास से नाइका क्या कर दती है, खीज जाती है, याँ पर देखें फिर एक्रिया हुई, ठीक है ला, उसके बाद वो कहता है, मिलत, ठीक है, मिलत, मिलत का मतलब क्या होता है, कि खीजाने के प्रयास में वो इधर उधर देखने कर दती है, लेकिन फिर मतलब लगे ही हुए है हमको मतलब अपनी बात मनवा के ही मानोगे तो इस बात के इस प्रयास को देख करके उसके मन में क्या होता है प्रसंदता आ जाती उसका मन खिल जाता है खिल जाता है और खिल जाने के बाद क्या हो जाते है जब प्रसंद हो जाती है तो सर्मा जाती है ल अपने भावों को अपनी बतों को एक दूसरे से करके और पूरे शभामंदप में अपनी बतों को एक दूसरे से कर रहे बरेभवन में करत है नैगल नहीं सो बते के यहां पे अगर देखा जाए उस बाकति की देखे वैसस्ट किया है वो सफ़ाने कर देखेhen वैस्डिक जहां पर देखे कितना महत्पून है इसलिए हम सारी चीज़ों को आपको लिंक अप कर रहे हैं मूल रूप से जिस चीज के लिए एक्जामपल लिखा गया हो था भी आया ही नहीं है ठीक है ना क्लेयर करते हैं जब हम किसी वाकिंगी की बात करते हैं हम लोग दो परते हैं कि मूल रूप से वाकिंगा होता है एक उद्देश और एक विधे होता है, यानि उद्देश का मतलब एक करता होना चाहिए, और विधे का मतलब क्रियात्वा कर्म, उसमें से कोई भी एक या दोनों या अन्य शब्दों का समावेश होना चाहिए, ठीक है ना, लेकिन जब हम इस पंक्ति को देखते हैं, पहली प बात करें, तो अगर अन्य वाख्य के संदर्म में या बात हम करतें, तो इतनी, यानि ऐ founders, एक दो, तीन, चार, पाच, चे, और साथ यारी साथ कृ cathedral को अगर वाक्त्य करते हैं तो हमें इन साथ चीजों को करने के लिए साथ वाक्तियों क्या व fel यह उनि ठीज़िता हुँ की यही भी बाथ को कई साग्रण वर ला किया तो उमीद करता हूंकि अगला आपके सार्णमें कभी आएगा कि गागर में सागर बढ़ने वाला कभी कौन है तो आप इस दोहे को चार याद रखेंगे और उस प्रश्ण का उत्तर पूर रूप से सहीख करके आएंगे भी कि आया आएप हम चर्चा करते हैं इसमें अपने इस संदर में जित्नी हमें क्नियाई शुर्ण सब्दें पर użyेऊ कि इस रखेंगे में जितने मी शब्द चिहांद यहां देखें ये ता यानी तो आप मिल लाई है यह अनउप्रास अलंकार का जो भीद है, वो किसके अंतरा आ जाएगा आंते अनुप्रास के अंतरा जाएगा। इसी प्र Medium शर्चा सिर्चाय स्रूरू में अपने अनुप्रास अलंकार के जब शर्चा प्रवारम कीता तो उस द concerned जिया था हम लोगों ने हमने एक उधानान आपके साहने दिया था मैंतनी शर्ण कुपते का बहुत चप्चित उधानान था कि चाल चंद्र की चंचल किनने खेल रही थी जल थल में जल थल में अब यहां पर आप देखें तो यहां पर जल और थल सब्दों को लेंगे तो उसके अंतिम बल्डों में अंतिम बल्डों में भी क्या ला शब्द की आवरती हो रही है तो वहां पी आप क्या कर सकते हो कि उन दो शब्दों में अंतिम बल्डों की आवरती की करना महां पर क्या लगा सकते हो अंतिया अलुप्रास लगा सकते हो कौन से लगा सकते हो अंतिया अलुप् वह क्या कहता है वह यह कहता है कि सामानलेता जो चौ पाईयां होती है ठीक है ना चौ पाईयां जो होती है तो चौ पाईयों का जो चलन अत्वां पद होता है उस पद के 120 वा nuclear में समानता पाई जाती है अन्तिम बंडों में समानन्ता प्रवे पती प्रवाय जाता इसका आरत कि बढ़ा कि चापाई के चप्रवें रहन प्रास जान कौम कोफ हकना रहे हुआ और रहे हुआ कि घुतों प्रास चाप टारण भी अन्तिम पर्रास पाता है यह जो तब हमान रहे हो आइं कि Calling jede जान mechanisms दीके उधारान होंगे उनमें कुन सा रंकार होगा मूर रूप से उनमें अन्त्या रूप प्रास्तो हो गाई देखें जैसे हम आपके सामने एक रेख्ञापल लिखते हैं बहुत चर्चित चौपाई है मंगल भावन मंगल भावन अमंगल हारी मंगल भावन अमंगल हारी और दूसरी इसकी फंक्ति है दूसरा चलन है द्रवा उसु दसरत अजिर पिहारी द्रवा उसु दसरत अजिर पिहारी मंगल भवने अमंगल हारी द्रवा उसु दसरत अजिर पिहारी अब देखें इस चौपाई का एक चरण ये और दूसरा चरण ये अब इस चरण का जो अंतिम वर्ण है देखें उसमें क्या री और दूसरे चरण का जो अंतिम वर्ण है उसमें भी क्या मिला री तो देखें अंतिम वर्णों में क्या तू कत्वा समानता मिली तो इस कारण से एक ही नहीं चाहिए आप कोई चौपाई देखिए देखें बहुत चर्चित चौपाई है दूसरे चौपाई में आपके सामने लख रहा हूं कि प्रभु की क्रपा भयों सब काजू और जनम हमार सुपल भा आजू अब देखिए इसका अंतिमल क्या है काजू और जनम हमार समानता मिलने का करार इसमें कौन सा हो जाएगा कौन सा अलंकार हो जाएगा अंत्या अनुप्रास अलंकार हो जाएगा ठीक है चाहती हो आज़ा करता हो यह जो है अंत्या अनुप्रास का भेल अनुप्रास का जो अंत्या अनुप्रास है यह आप लोगों की समझ में आ गया अलामकार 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 ठीक ना? बहुत ही आसान है सातियों आप बस चीजों को ठीक प्रकार से समझते वह चलें जो चीज मैं बता रहा हूँ उन चीजों में जो तत्य है उसको बस समझने का प्रयास करें तो अलामकार आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा सातियों अनुप्रास अलंकार में मैंने आपसे कहा था कि अनुप्रास अलंकार की जब भी पहचान होगी तो वहां पर क्या होगा आवर्ति होगी अनुप्रास अलंकार में आवर्ति होगी लेकिन आवर्ति किस चीज की होगी आपको सिर्फ यह याद रखना है जब बात किसकी होगी अनुप्रास की होगी तो वहां आवरत्ती वर्णों की होगी किसकी होगी वर्णों की होगी ठीक है ना जब हम बात करेंगे यमा का लंकार की किसकी करेंगे यमा का लंकार की तो साथियों यहां भी क्या होगी आवरत्ती होगी क्या होगी अवरत्ती होगी आवरत्ती मतलब दुबारा आएगा रिपीट होगा लेकिन यहां पे जो आवरत्ती होगी वो किसकी होगी तो साथी ओ आवरत्ती होगी यहां शब्द की शब्द की, अधिके शब्द और वर्ण में क्या अंतर है, यह मैं आपको लगातार कई बार बताता है, कि शब्द क्या होता है, शब्द जो होता है, वो वर्णों का सार्थक स्वमूं होता है, वर्णों का सार्थक स्वमूं होता है, यादि कई वर्ण जब आपस में मिल जाते और मिल करके एक अर्थ पूर्ण अर्थ पूर्ण या अर्थ देते हैं तो इस प्रकार से जो रचना होती है उसे हम किस नाम से जाते हैं शब्द के नाम से जाते हैं शब्द के नाम से जाते हैं तो यहां पर महतुपूर्ण क्या होगी देखे साथी हो हमने अनुप्रास पला तो वहां भी हमने पढ़ी आवर्थी, क्या पढ़ी? आवर्थी, महत्व पूर्चीज क्या होगी? आवर्थी होगी, लेकिन आवर्थी अगर किसकी? आवर्थी अगर वर्णो की होगी, किसकी होगी? वर्णो की होगी, तो वो क्या कहलाएगा? वर्णो की होगी, तो वो क्या क दूसरी महत्त पूर्ची यहां क्या है कि आप व्रत्तित होगी शब्द की यादि एक शब्द जो है वो एक से अधिक बार आएगा परंतु इस शब्द के जो अर्थ होंगे अर्थ होंगे वो अलग अलग होंगे कैसे होंगे अलग होंगे यादि इसकी परिभाशा आपकी क्या हुई अगर परिभाशा की बात करें तो यमक अलंकार की परिभाशा आपसे कहती है यमक अलंकार की परिभाशा आपसे कहती है कि जब किसी काव में जब किसी काव्य में एक शब्द की आवृत्ति हो परंतु उसके अर्थ अलग अलग हो उसके अर्थ अलग अलग हो कि यहां पर क्या होगा कि शब्द जो है वो एक से अधिक बार आएगा और उसके जो अर्थ हो वो अलग होगे वह अलग होगे तो ऐसा अलंकार जो होगा वो क्या करना आएगा वो यमक अलंकार खरत इसको देखे एक कवी ने महुत अच्छी तरीके से कहने का प्रयास किया, इसकी परिभाशा को वो एक दोहे के माध्यम से कहता है, वो कहता है, एक सब्द फिर फिर जहां, देखे, बहुत बुझे लिखता हूँ, कहता है, एक सब्द फिर फिर जहां, परै अनेकन बार, अर्थ और ही और हूँ, सोय यमक अलंकार, देखे, बहुत बाकट करके जहां आता है पर्हए अनेकन वार। यानि एक से अधिक बाल आजाता है। और दूस्रे हैं कैकलेता है आ justement कि और ही और हूँ। यानि उसके अर्थ क्या हूँ। अलंग अलंग हूँ। हो कई क्याता है सोयमक अलंकार। बैडी व्यसा अलंकार जो तरह आपके कहलेगा यमक अलंकार , आए जो अलंकार कहलेगा तो व्युमि Gearmillion, अधर्णज इसको समझने के प्रयास करते हैं हम व्यूंट बचपन से रदो ईसका बहुत घ्जामपल इसका होगत होए है बहुत फ्रिमस एक्जामपल है इसका वो कहते हैं कि कनक कनकते कनक कनकते सो गुनी सो गुने मादकता अधिकाए मादकता अधिकाए और दूसरी पंक्ति में क्या कहते हैं कि या खाए बौराए जग वा पाए बौराए या खाए बौराए जग वा पाए बौराए यानि देखें यहां पर एक शब्द क्या है है कनक है एक शब्द क्या है कनक है और इसी कनक सब्द की क्या हो गई आवरत्ती हो गई यानि देखें, यहां पूरा का पूरा शब्द की आवर्ति हो लिए, वार्णों की नहीं, जब हमान उप्रास को रहे तो वहां क्या देख रहा थे, वार्ण को देख रहे थे, लेकिन यहां क्या हो देखें, पूरा का पूरा सब्द की आवर्ति हो गई, पूरा का पूरा शब दोहें भी इसका अलग अर्थों के रूप में प्रयोप किया गया है एक कनक जो है उसका अर्थों के रूप में प्रयोक किया गया है दतूरा एक कनक जो है उसकार्त लिया गया है दतूरा और दूसरा कनक जो है उसकार्त लिया गया है सोना ठीक है न दोहा किस प्रकार है हमारा दोहा इस प्रकार है कि कनक कनक ती सौग ने मादकता अधिकाए या खाए बावराए जग वापाए बावराए यानि वो कहना है कि कन कनक सोना है और धतूरा है है यदि या एक में माधकता क्या है दूसरे से सौगानी है अधिकाए प्रहे किकाएली एक जो चीज है फल है यानि एक कनक का मतलब धतूरा जिसको खाया जाता है तो वहां पे वो क्या कहता है कि एक जो फल है उसको खाने से आत्मी बाउरा यानि पागल हो जाता है यानि पागल होने के लिए उसको खाना पड़ता है लेकिन दूसरा कनक जो है यानि सोना जो है तो इस पश्ट रूप से आपके सामने यहां पर इस पश्ट हो जाता है कि एक को खा करके आदमी पगला रहा है दूसरे को पा करके आदमी पगला रहा है और आपके सामने अगर यह प्रश्ण कर दिया जाए कि बताईए इसमें से ज्यादा विशैला या ज्यादा माधकता किस psychologist में हैं किसी संकोच के ऐसे सभूब करके ज्यादा मादता होगी तो सो इस परकार से यहां दिखार गया है कि सोना जो है और तरे से अधिक मादक है अधिक कर देता है आत्मी को परग्ला तो इस प्रकार से इसमें हमारा यावक अलंकार हो जाएगा इस प्रकार से बहुत से एक्जामपल है बहुत से एक्जामपल है जैसा एक्जामपल आपका पूरा का पूरा एक पद है पूरा का पूरा तुलसी एक पद लिखते हैं बहुत अच्छा पद लिखते हैं वह लिखत पंक्ति में वो कहते हैं नगन में जवाती थी जो नगन ही जवाती हैं और दुई बेर खाती थी वो दुई बेर खाती है अब देखें ये पूरा का पूरा उधार जो है आपके सामने तो इसे ने बहुत बनिया चर्चा में लिखा कि उचे गोर मंदर के अंदर रहा रहा दी और उचे गोर मंदर के अंदर रहाती हैं यानि देखें मंदर सब देखी हैं पर उन्होंने क्या की आवरती की लेकिन एक मंदर कारत उन्होंने यहां क्या दिखाया कि उचे महलों में उचे गोर मंदर का मतलब महल जो उचे पहालों पर महल बने यानि रानिया जो पहले कहा महलों में रहा करती थी, वो कहां रहती है, मंदर में, यह दूसरे मंदरकार्थ उन्होंने यह कहा लिया, गुफाओं से लिया, यह साथियों उस समय का प्रक्राण है, जब रावन का वद हो जाता है, और उसके बाद, वहां पे जो राणियों की दसा है, जो राच्छशियां राच्छों के वद्द के बार, उनकी स्थिती में जो परिवर्सन हुआ, उसको इस चंद के माध्यम से कहने का प्रयास किया, कि जो राणिया कभी महलों में रहा करती थी, आज उनका निवास स्थान क्या हो गया है, आज उनका निवास स्थान जो है, वो गुफाएं हो गई कंद्राएं हो गई है दूसरी पंक्ति में लिखते हैं कि बीजना डुलाती थी जो बिजना डुलाती है देखें बीजना डुलाती थी जो बिजना डुलाती अब इसका मतलब क्या हुआ कि जो कभी किसी के बीच ने रानिया है रानियों का सामाने लोगों के बीच में क्या काम तो जो किसी सामान में आदमियों के बीच नहीं रहती थी आज राचिसों के वद्ध के बाद उनकी ये इस्तिती हो गई है कि वो बीजना डुलाती यानि सेविकाओं के बिजना का अर्त मतलब पंका होता है आप लोग समझ पाएंगे बिजना को पंका भी बोलते चावर पुर सक्ते में रहती ती और दूसरा पंके से तेस्री त्यक्ति प्यारी पंके लिखिये कि नगन में जलाती थी जो नगनरहीं जराती है यानि जो कभी सभी सर से लेकर पाँों तक आभूश्रस ऑभी रहती थी एक हम में गिलिए एक आभूश्र는데 होता था ठीक Southeast Asia कंदीशन आज परिस्थिती आ गई है समय के कारण कि आज वो नगन ही ज़ा रही ह। वस्तरहीन हैं अपने तन को डगने के लिए फेड पेड पेड़ के पत्तिय लता आधियों का सारा ले रही है, एक समय का परिवर्तन हुआ है, जो पहले नगनों में ज़ाया करती थी आज क्या वस्त्रहीन है नगन है यानि नगन का यहां पे यमक के रूप में प्रोग किया गया और अंतिन पंक्ति जो हम लोग अक्सर सुनते हैं कि दूई बेर खाती थी वो दूई बेर का मतलब एक फल से लिया गया है और एक बेर का मतलब साथियों पहर होता है एक बेर का मतलब करती थी 56 प्रकार के भोग जिनके सामने लगे रहते थे आज परिस्थितिया ऐसी हो गई है कि वो तीन बेर खा करके अपने पूरे जीवन का जीवन ही अपन कर रही है एक दिन में वह मुश्किल से उनको तीन बेर खाने को मिल पा रहे हैं ऐसी इस्थिति तो यमक अरंकार का एक अनुटश्ट उदाना आपके सामने था जो कि पूरे के पूरे च्छंद के बादिन से था तो इस प्रकार के बहुत से एक्जामपल मिलेगे हम लोग अगर काविकी बात करें तो पुराने समय में हमां यहां के जो गीतकार होते थे बहुत बढ़ीयां गीतों की रचना क सजना हे मुझे हैं तो बाहँ पुराना गाना है फार बहुत सब्सके मिलेस कि अदि describes कितना बढ़ा करेक अलंगारिक दिश्क्ति कोंड से क्या है एक सब्द सज्ञां अतब रहा है है क्या इनको देख पा रहे हैं सज्ञां के लिए अब वह क्या है इस पाशक्रूप से रहे हैं कि सजना में वो कहते हैं कि यहां पे सजना का मतलब हो गया सिरिंगार, मुझे क्या करना है, सिरिंगार करना है, एक नाई का है, एक प्रेमी का है, या एक पत्नी है, वो क्या कह रही है, कि मुझे अपना सिरिंगार करना है, किसके लिए, सजना के लिए, सजना मतलब पती के लि तो इस प्रकार से इस पंग्ती में भी आपका कौन सम्धार हो गया, तो आशा करता हूँ आपको यमक अलंकार उनुरूप से स्पस्ट हो गया होगा, ठीक है, अब आते हैं इसके भेद में, ठीक है, थोड़ा सा हम लोग अपनी चर्चा को विस्तरत करते हैं, आगे बलाते हैं मूलूरूप से तो यहीं तक किताबों में इसका दिया होता है, लेकिन साथियों यमक अलंकार के दो भेद होते हैं, दो भेद होते हैं, एक भेद होता है इसका अभंग, कौन सा होता है, अभंग, और दूसरा इसका जो भेद होता है, वो होता है, सभंग, आप इतना जाल ल कि एक इसका वेद होता है अभंग यमक और दूसरा इसका वेद होता है सभंग अब जैसे कि मैंने सब्द रचना के दोड़ान आपको चीजों को बताया था कि तोड़ तोड़ करके आप सब्दों को उसके अर्थ को जाने का प्रयास करते हैं तो आज देखिए इसको तोड़े कि यानि तोलना यानि अब इसकी पईवासागosphताएं तो देखिए समझे का प्यास किजीए कि अभंग में यमक होगा वो पईवासा उसकी यह कहती है कि जहां पर आमें शब्दों की आफरति के लिए आपiran के लिए हमें दो शब्द अलंग अलंग एक ही शब्द एक से अधिक बार यारी वाग के में दो एक या एक से अधिक बार का प्रयोंग दिख जाता है तो ऐसा जो उदारन होगा वो आपको क्या कहलाएगा अभंग कहलाएगा क्या कहलाएगा सतियों अभंग कहलाएगा और दूसरा जो होगा सभंग, दूसरा क्या करनाएगा सभंग, तो सभंग करने के लिए हमें क्या करना होता है, कि जो काद में हमारा दिया होता है, जो उधारन हमारा दिया होता है, तो उस उधारन में हम क्या करते हैं, कि सब्ध को बनाने के लिए, शब्ध को बनाने के लिए हम उसको भंग करते हैं ठीक है उसको भंग करते हैं आइए उद्हारन के माद्य में से हम इसे समझने का प्रयास करते हैं साथियो अभंग में तो आपके वो सारे उद्हारन आ जाएंगे जो हम यमक अलंकार के अंतरगत पढ़ते हैं क्योंकि देखें, यहां पर हम जो पर रहते हैं, वहां हमें शब्दों को भंग नहीं करना परा। जैसे हमने पढ़ा कनक कनक, देखें, यहां पर कनक और कनक अलग-अलग आगी है। ठीक है, जैसे हमने पड़ा, सजना-सजना, तो वहाँ पर सजना और सजना, अलिग-अलिग मिल गया, तो वहाँ पर आपको क्या करना पड़ा, भंग नहीं करना पड़ा, तो इस प्रकार का यमक अलंकार का जो बेद होगा, तो वो क्या करनाएगा अभंगर मक्र है,- क्या करनाएगा अभंगर मक्र हैं- अब आईये हम लोग इसके दूसरे प्रिकार पर चर्चरा करते हैं- जो कि क्या है? सभन- देख उधारान के मद्डे हमसे देखते हैं- कि यह बहुत चर्चित एक दोहा है पंगती है जिसमें वो कहते हैं कभी कहता है कि माला फेरत जुग भया अफिरान मन का फेर यहां सब किंहां धर नाकिस प्रखी किए गॉर् goofy नाम नाम का घर्म में हैं जायरा मुष्लिन अधरम ऊ-प्रिधा है चाहे वो हिंदु धर्म हों अर्जर्म दर्म में जबंगी महिवा को पुरबाशित किया घिक है उसकी महत्ता को टला गया तो मन को कहता है कि माला फेरत नामन का प्यर एक पर आपका भीद गया लेकिन मन का जो ब्रब्बत था मन में के जो कपट था वो नहीं समाप्त हुआ वो नहीं समाप्त हुआ यानि कुल मिला के दूसरे सब्दों में कहें तो वो कहने का प्रयास कर रहे हैं कि मुकमे राम बगलबे छोड़ी दिखाओ कुछ और अंदर कुछ और भाव हो यही वो कह रहा है कि बाहर से तो आप मौला कर र सुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च नहीं होुय है ठीक ना यहा पर मन का मतलब यह हो गया ही दानों में और मन का मतलब गूत्व मथप prends में जिसकी माला फोती जिसे हम लोग क्षेटे नां थें तो अब देखें यहाँ पर हम क्या करेंगे कि इसको यमिंत कटेंगे क्या वृत्ति करने के लिए हम इस मनका को भंग करेंगे और मनका को अगर यहां से जब हम भंग करेंगे ठीक है तो यहां से देखें अब यहां से आप इस पश्ट रूप से देख सकते हैं कि इस उधारण में हमें क्या दो मन के उधारण मिल गए एक मन मिल गया शब्द और ए इंए एक मन मिल ग्या यहां पर एक मन का अर्थ हुआ यहां पर इस मन का अर्थ हुआ और यहां पर बंख करना पड़ता, क्या करना पड़ता है ? तो यमक अलंकार का वशू में क्या करना हूं बहुत कर दाता है क्या कर्दा है ? सभंग Schweiz यमक तथ है तो यह दोनों चीज़ें भी आप ins sake clear होगे ? यहां पर हमें आप आप तालते थे वह दुई बेर खाती हैं घली दुई बेर खाती हैं अब यह जोовой यह दधामपल है अपका यह पूर रूप से किसका ए अभगिकां हैं यहां एक रिंदी का मतलब हो गया समय अत्वा में पहर संध समय अत्वा पहरस और दूसरे बहा का मतलब हो गया तो साथ है यहां पर यहांपे क्या वगया हमने यहां से आज हम ने यत्य सिर्वे यिर में पूर्णकड कर लिया है अगली चर्षा ऐसे नेक्स क्लास में प्रारंब करेंगे जिसके अंतर हम लोग सले सलंकार को जानेंगे और सले सलंकार के क्या भेद होते हैं किस प्रकार से सले सलंकार की हम लोग पैचान करते हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे और उमीद करता हूं कि उस दिन हम ये अपने जो शब्दा अलंका प्रार्ब करेंगे तो इसी के साथ आज की अपनी चर्चा को हम विराम देते हैं और पुना आपसे एक बार निवेदन करेंगे कि आप जो हम लोग को चला रहे हैं इससे अधिक से अधिक लोगों को के मद्दम से अपने सुझाओ प्रेशित करें तो इनी शब्दों के साथ आज की अपनी चर्चा को कथा को हम विराम देते हैं इस आसा के साथ की अगली चर्चा में हम आपके सामने शकुसल उपस्तित होंगे आप सभी को जये